क्यूंकि मैं सदन का सबसे युवा सदस्य हूँ, मैं अपना दायत्व और अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाऊंगा अगर मैं आज इस देश के युवाओं का सबसे ज्वलंत मुद्दा जो है उसे ना उठाऊं। सर इस देश में दो शिक्षा व्यवस्थाएं हैं, एक शिक्षा व्यवस्था है, अर्विंद केजरिवाल जी की शिक्षा व्यवस्था, जिसमें दिल्ली में वर्ल्ड क्लास स्कूल बनाए गए, ब़डिया करिकुलम, क्वॉलिटि एजूकेशन दी गई, और एक शिक्षित बहारत का शिक्षित राष्ट्र बनाने का सपना लेकर आम आदमी पार्टी अर्विंद केजरिवाल जी आगे बड़े। एक दूसरी शिक्षा विवस्था है सर जिस शिक्षा विवस्था में परीक्षा शिक्षा माफिया जन्म लेता है जिसके तहट आज लाखो बच्चों का भविश्य अंधकार की कागार पे खड़ा है। का राज रहा और कैसे इन 35 लाख बच्चों का भविश्य आज अंधकार की कागार पे खड़ा हुआ है। वो 35 लाख बच्चे आज इस संसर टीवी को देख रहे हैं इस उमीद से कि शायद उनके अधिकारों की उनके हकों की बात होगी। भारत देश एक बहुत युवा देश है। भारत की 65 प्रतिशत आबादी 35 साल से कम आयू की है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस दुनिया के सबसे युवा देशों में भारत आता है। जहां जापान की पॉपिलेशन की औसद उम्र 50 साल है। इटली की 48 साल है, जर्मनी की 46 साल है, युनाइटिट किंडम की 40 साल है, चीन की 40 साल है। जहां विक्सित देश बुड़े होते जा रहे हैं, भारत देश जवान हो रहा है, भारत की औसद उम्र आज 29 साल है। लेकिन हमने इस युवा भारत के लिए किया क्या। मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत में दुनिया की 2nd highest student population है। अगर आप primary, secondary और higher education को जोड लें, तो कुल मिलाकर 31 करोड आबादी भारत देश की students कहलाती है। यानि की पढ़ाई लिखाई का काम करते हैं। लेकिन उन युवाओं के लिए हमने किया क्या। मैं बताना चाहता हूँ कि इस विवस्था ने, इस सरकार ने उन लोगों के लिए क्या किया। दो IPL हैं सर इस देश में। एक IPL है जिसमें गेंद और बल्ले का खेल होता है। जिसे कहते हैं Indian Premier League। और दूसरा IPL है जिसमें युवाओं के भविष्य के साथ खेल होता है। जो है Indian Paper League। और आज मैं उसकी पूरी सूची लाया हूँ कि कैसे युवाओं के भविष्य को सिक्योर करना तो छोड़ियों से बर्बाद करने का काम किया गया। और उस सूची में मैं नाम पढ़के आपका ध्याना कर्शित करना चाहूँगा कि क्या क्या हमने अपने देश के युवाओं को दिया है। पहला व्यापम स्कैम। दूसरा UGC NET Paper League। तीसरा तेलंगाना सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट एग्जामिनेशन Hindi Paper League। असम HSC-LC General Science Paper League। उत्तरपरदेश लेकपाल Recruitment Exam Paper League। राजिस्थान Forest Guard Recruitment Exam Paper League। बिहार Public Service Commission Exam Paper League। गुजराथ Head Clerk Exam Paper League। SSC CGL Exam Paper League। UPTET Exam Paper League। राजिस्थान University Paper League। UPPSC Paper League। महरास्त्रा HSC Exam Chemistry Paper League। UP Police Constable Qualifying Exam Paper League। REIT यानि की राजिस्थान Eligibility Examination for Teachers Paper League। हर्याना Police Constable Exam Paper League। हिमाचल प्रदेश Police Constable Exam Paper League। रेलवे Recruitment Board Group D Exam Paper League। उडिसा Teacher Eligibility Test Paper League। असम Police Recruitment Exam Paper League। बिहार Board का दस्वी कक्षा का भी examination Paper League। तेलंगाना SSC Exam Paper League। करनाटक SSC-LC Exam Paper League। दिल्ली University Law Entrance Exam Paper League। जामियमिलिया इस्लामिया इंट्रेंस exam Paper League। UP Board Exam Mathematics और बायोगा Paper League। राजिस्थान Teacher Recruitment Exam Paper League। और इस साल का NEET का दोजार चौबिस का Paper League। माने रागो चर्णादी यह ऑथेंटिकेट करके आप यहां रहा है। पोट दूगा। होती है जब सालों की आपकी मेनत पर पानी फिर जाए क्यूंकि एक examination एक paper leak हो जाता है तब सिरफ दिल नहीं टूटता। विद्ध्यार्थी एक इंसान पूराठ टूट जाता है उसका मनोबल टूट जाता है आज उस मनोबल को हमें सब को मिलकर address करने के आवशकता है और आज मैं उन युवाओं की ओर से NEET से संबंदित उन 35 लाख students की ओर से सरकार से 5 सवाल पूछना चाहूंगा और वो पूछने से पहले यह बताना चाहूंगा कि NTA जो जिसे National Testing Agency का नाम देखके जिसका गठन किया गया था कि वो युवाओं के भविश्य के लिए कुछ कारगार कदम उठाएगी एक transparency से examination कराएगी उस NTA का full form आज no trust anymore हो गया है कोई भी विद्यार्थी आज इस NTA पे विश्वास नहीं कर रहा और मैं विद्यार्थियों के ओर से ये 5 सवाल सरकार से पूछना चाहूंगा पहला सवाल नीट का पेपर जिसमें मातर एक दो बहुत हुआ तो तीन चार स्टूडेंट्स की रैंक वन आती है जैसे कि 2023 में मातर दो लोगों की रैंक वन आई चौबिस में मातर चार लोगों की आई 2021 में मातर तीन लोगों की आई जब इतने कम लोगों की इतने कम स्टूडेंट्स की रैंक वन आती है तो इस साल 2024 के नीट के पेपर में कैसे 67 बच्चों की रैंक वन आ गई जब कि फैकल्टी और टीचर्स ये मानते हैं कि बहुत मुश्किल पेपर था कैसे मैंथमेटिकली इंपवसिबल नंबर स्टूडेंट्स के आते हैं इस इकजैम में या तो 720 नंबर आएंगे जिसके सारे जवाब सही है और अगर एक भी गलत हो गया तो आप 715 नमबरों पे आ जाएंगे इस 715 और 720 के बीच में किसी के नमबर नहीं आ सकते लेकिन इस बार ग्रेस मार्क्स देकर 717, 718, 719 और आखरी सबाल, मेरा आखरी सबाल, मैं सबाब कर रहा हूँ सर इस बार इस नीट एक्जाम के नतीजे 14 जून को आने थे, उसको 10 दिन पहले कर दिया गया, हम देखते हैं कि नतीजों में देरी अक्सर होती है, लेकिन 10 दिन पहले चुनावों के शोर के नतीजों, नतीजों के शोर में 4 जून को नीट एक्जाम के नतीजे लाए गए, क्य मानियवाद सभापती महदे, मानियवार सांसद जी ने जो गुरूप D एक्जाम रेलवे के बारे में कहा है, वो फैक्चुली इन्करेक्ट कहा है, सदन को मिसलीड करें, मैं फैक्चुल पोजिशन आपको बना देता हूं. गुरूप D एक्जाम सर, गुरूप D एक्जाम, 191 cities, 551 center, 99 shifts, 33 days, 15 languages में हुआ, 1,111,000,000 applicants ने एक्जाम दिया, और बिना कोई कहीं पर एक भी सिंगल शिकायत के, टोटल रेलवे ने 1,500,000 लोगों को अपोइन्मेंट दिया है, और ये क्रपया अपना विड्रौ करें, अथव एक्सपंज किया जाए। मान्नी राम्जी लाल सुमंजी, मान्नी राम्जी